हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे लोग इतिहास का पहले नंबर चैप्टर का MCQ. और ये जो चैप्टर है इसका थ्योरी क्लास मैंने मॉर्निंग में सुबह में पढ़ा चुका हूँ। अगर आप सभी वीडियो नहीं देखे होंगे तो इसी चैनल पर इस चैप्टर का जो है वीडियो मिल जाएगा। ये जो चैप्टर है नाइन्थ क्लास इतिहास यानी कि world history जो चल रहा है, बिहार बोर्ड का पहला चैप्टर है, ठीक है। आज हम लोग इस समय जो है MCQ करेंगे लोग, लगभग 40-50 MCQ आप सभी को इस यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो पूरी देखिएगा ताकि सुबह का जो क्लास आप लोग किए हैं उसका मूल्यांकन जो है आप सभी का हो सके। अगर आप वीडियो नहीं देखे होंगे थ्योरी क्लास का तो पहले उस वीडियो को देख लीजिएगा, उसमें page by page line by line एक एक चीज़ को बहुत डिटेल में समझाया हूँ। उसके बाद आके क्वेश्चन को सेट लगाइएगा तो चीज़ें आप स्पष्ट रूप से समझ पाएंगे कि क्या चीज़ें क्या पढ़ाई हो रही है, ठीक है। तो शुरू करते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से। क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा, हेनरी द नेविगेटर राजा था, कहाँ का राजा था? याद रखिएगा पुर्तगाल का राजा था। कहाँ का राजा था? पुर्तगाल का राजा था। हेनरी नेविगेटर जैसे ही नाम आ रहा है तो या तो पहले से पढ़े होंगे या मॉर्निंग की क्लास देखे होंगे तो स्पष्ट रूप से समझ पा रहे होंगे हेनरी नेविगेटर वो व्यक्ति हैं, वो राजा हैं जो नए नए जगहों खोज करने में सबसे आगे थे। वो थे एक और एक राजकुमारी थी, राजकुमारी का नाम था इसाबेल। कहाँ की राजकुमारी थी बताओ आप सभी? स्पेन की राजकुमारी थी, जो वो भी नए नए जगहों की खोज करने में बहुत आगे से बहुत तेजी से बढ़ रही थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू आएंगे, दूसरे नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन लिखा है एस्ट्रोलोब किस प्रकार का यंत्र था? तो एस्ट्रोलोब जो है ये किस प्रकार का यंत्र था बताइए? एस्ट्रोलोब जो है ये किस प्रकार का यंत्र था? एस्ट्रोलोब जो है ये अक्षांश बताने का यंत्र था। क्या था? अक्षांश। मैंने मॉर्निंग में बताया था कि एस्ट्रोलोब जो है वो क्या है? अक्षांश बताने का यंत्र है। एक्चुअली में क्या है, अक्षांश मैंने बताया था कि अक्षांश से क्या पता चलता है, अक्षांश से मौसम की हमें जानकारी मिलती है। और एक यंत्र बनाया गया था अक्षांश जानने वाला यंत्र, जिसका नाम रखा गया था क्या? एस्ट्रोलोब नाम रखा गया था। अगला क्वेश्चन है, केरालिंगियन साम्राज्य का सम्राट कौन था? और ये मॉर्निंग क्लास में आप सभी को देखने के लिए नहीं मिला होगा, लेकिन यहाँ इस क्वेश्चन को याद कर लीजिए। देखिए MCQ लाने से यही फायदा है कि सुबह मैं थ्योरी क्लास पढ़ा देता हूँ पूरे डिटेल से, अगर बाय the way कुछ पॉइंट अगर छूट गया तो वो MCQ में पूरा हो जाता है। इससे क्या होता है ना कि चैप्टर बहुत डिटेल में हो जाता है और बहुत सारे लोगों को थोड़ा सा एक क्वेश्चन जो है ईजी लगता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे जैसे क्लास आएंगे वैसे वैसे क्वेश्चन का लेवल भी बढ़ते जाएगा, है कि नहीं है? ये तो चैप्टर से रिलेटेड हर एक पॉइंट के क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और जैसे जैसे लेवल बढ़ेगा वैसे वैसे क्वेश्चन का भी लेवल बढ़ते जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिखा है कि केरालिंगियन साम्राज्य जो है ये सालमा के सम्राट थे। कहाँ के? सालमा के सम्राट थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन नंबर चार आएंगे लोग।
सामंतवाद व्यवस्था में भूमि का मालिक कौन होता है? तो ये सीधे सीधे दिख रहा है, कौन होता है? राजा होता है सामंतवाद व्यवस्था में। अगला क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच लिखा हुआ है, भौगोलिक खोजों के परिणाम स्वरूप किस वर्ग को सबसे अधिक फायदा हुआ? तो नया नया जगह जो खोज हो रहा था उसे फायदा किसको होगा? सबसे ज्यादा किसको फायदा होगा? तो व्यापारियों को ही फायदा होगा, है कि नहीं है? क्योंकि उनके लिए नया नया जगह मिल के मिल गया व्यापार करने के लिए, बिजनेस करने के लिए, मार्केट के लिए, है कि नहीं है? अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर देखेंगे छः देखेंगे लोग। छठा नंबर क्वेश्चन लिखा है, मार्टिन लूथर कहाँ के रहने वाले थे? तो मार्टिन लूथर किंग ये हाँ, बहुत इनका नाम फेमस है, कई बार फेमस है, बहुत बार इनसे क्वेश्चन पूछता है। याद रखिए कि ये कहाँ के रहने वाले थे? जर्मनी के रहने वाले थे। कहाँ के रहने वाले थे? जर्मनी की रहने वाले थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, द्रव्यांतरण के सिद्धांत का आलोचना किसने किया था? द्रव्यांतरण नहीं, द्रव्यांतरण सिद्धांत का आलोचना किसने किया था? तो याद रखिएगा एक पादरी थे जिनका नाम था विल्किम्फ, है ना। पूरा नाम देखेंगे तो इनका ओरिजिनल नाम था विल्किफ, है ना, है ना, विल्किफ। कहीं कहीं विल्किफ भी लिखता है, विल्किफ भी लिखता है, और कहीं कहीं लिखता है, है ना, विक्लिफ। क्या लिखता है? विक्लिफ। पूरा नाम है इनका जॉन विक्लिफ। क्या है? जॉन विक्लिफ, ठीक है। तो ये जो थे ना पादरी थे, और इन्होंने द्रव्यांतरण सिद्धांत का क्या किया? आलोचना किया था। ये भी जो क्वेश्चन है आपको थ्योरी में नहीं दिखा होगा, लेकिन MCQ से ये पूरा हो गया। हर एक पॉइंट से क्वेश्चन बनाने की कोशिश किया गया है ताकि कुछ भी मिस ना हो, ठीक है। यहाँ लिखा है कि अमेरिका का पता किसने लगाया था, बताइए तो। अमेरिका का पता किसने लगाया, बताइए आप सभी। कोलंबस ने। अच्छा, कब लगाया था बताइए तो? चौदह सौ बानवे में। बहुत अच्छा, चौदह सौ बानवे में अमेरिको, अमेरिका का जो है पता लगा था। लेकिन क्या अमेरिका का नाम उसने अमेरिका रखा था? क्या नाम रखा था? नई दुनिया। क्या रखा था? नई दुनिया। क्या नाम रखा गया था? नई दुनिया। बाद में इसका अमेरिका नाम किसने रखा? किसने रखा? अमेरिगो, अमेरिगो वेस्पुची ने नाम रखा, ठीक है। अमेरिगो वेस्पुची कौन था? कहाँ कौन था? स्पेन का नाविक था। स्पेन का नाविक था। स्पेन का नाविक था अमेरिगो वेस्पुची, जिसने क्या किया, अमरी-, नई, मतलब अमेरिका मतलब क्या कि नई दुनिया का फिर से पता लगाया, डिटेल से उस पूरे महाद्वीप, महाद्वीप को घूमा और अपने नाम पर उसका नाम रख दिया गया। क्या नाम, क्या नाम रख दिया गया? अमेरिका नाम रख दिया। अगला क्वेश्चन आते हैं लो, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं लो। ब्राजील का खोज किसने किया था बताइए तो। ये भी आप लोगों को नहीं मिला होगा, केरवल ने किया था, ठीक है। आप सभी तो जानते हैं बार्थोलोम्यू डियाज जो है किस चीज़ की खोज किए थे, क्या चीज़ की खोज किए थे बार्थोलोम्यू डियाज, किसको पता है? केप ऑफ गुड होप, बहुत अच्छे, गुड। अच्छा कब किए थे कौन बता देगा? केप ऑफ गुड होप की खोज तो किए थे ये, ठीक है, लेकिन कब किए थे कौन बता देगा, किसको याद है? चौदह सौ बताइए, बताइए, दिमाग में आ रहा है बोल दो, सही आ रहा है दिमाग में, बताओ। नहीं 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 नहीं, दस साल बढ़ गए, चौदह सौ अट्ठासी में। कब किए थे? चौदह सौ अट्ठासी, अंठानवे नहीं, अंठानवे में तो ये आए थे, कौन आए थे?
कोई नहीं आए थे। वास्को डिगामा भारत नहीं आए थे चौदह सौ अंठानवे में। यहाँ ये कोलंबस के बारे में बताइए, कोलंबस जो है ये कब खोज करता है? अभी जस्ट बताया चौदह सौ बानवे में नई दुनिया खोज करता है, जिसे अमेरिका कहा गया बाद में। अगला क्वेश्चन आएंगे लोग, अमेरिका का नाम किसके नाम पर पड़ा? किसके नाम पर पड़ा बताइए तो भैया, अमेरिका का जो नाम जो है किसके नाम पर पड़ा?
अमेरिगो वेस्पुची।
अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर पड़ा। किधर गया? अमेरिगो वेस्पुची के नाम पर पड़ा, ठीक है। किसके नाम पर पड़ा? अमेरिगो वेस्पुची के, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जो स्पेन के नाविक थे और इन्होंने खुद जाकर क्या किया? खोज किया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं लोग। वास्को डिगामा कहाँ का यात्री था? बताइए तो कहाँ का यात्री था? पुर्तगाल के यात्री था। यही तो पूछता है ना भारत में चौदह सौ अंठानवे में, मई चौदह सौ अंठानवे में, ठीक है, याद रखिएगा, मई चौदह सौ अंठानवे में भारत पहुंचता है। भारत में कहाँ पहुंचता है? कौन सी बंदरगाह?
कालीकट।
अच्छा तट पर बताओ, कौन से तट पर?
मालवा।
मालाबार तट। कौन से तट? मालाबार तट। कौन से तट पर? मालाबार तट पर, ठीक है। कौन से तट पर? माला। राजा कौन थे वहां के?
जमूरी।
जमोरिन। राजा कौन थे? जमोरिन। अच्छा, भारत पहुंचा वास्को डी गामा, तो ये भारत कैसे पहुंच गए? किसने मदद किया इसको पहुंचने में? मदद कौन किया था इसको पहुंचने के लिए? मदद किसने किया था इसको?
भारत का निवासी अब्दुल।
अब्दुल मजीद। कौन किया था? अब्दुल मजीद। किसने मदद किया था? अब्दुल मजीद ने इसको मदद किया, तब जाके ये भारत पहुंच गया, ठीक है। क्वेश्चन अगला आएंगे बारह नंबर क्वेश्चन, यूरोप वासियों ने दिशा सूचक यंत्र का उपयोग किनसे सीखा? किससे सीखा बताइए तो। ये तो अभ्यास से क्वेश्चन है, ये तो अभ्यास से क्वेश्चन है। अभ्यास में आप सभी को करा दिया है, मॉर्निंग में ही करा दिए थे। चैप्टर और अभ्यास उसी समय हो जाता है, अभ्यास का क्वेश्चन है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन आएंगे, तेरह नंबर क्वेश्चन आएंगे, धर्म युद्ध हुआ था, ये भी बता दिए थे सुबह में ही कि धर्म युद्ध किन किन के बीच में होता बताइए तो। ईसाइयों और तुर्की के बीच में धर्म युद्ध हो रहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं लो, अगला क्वेश्चन लिखा है, कोलंबस मूल निवासी था। कोलंबस कहाँ का मूल निवासी थे? जेनेवा के थे। याद रखिए कहाँ के मूल निवासी थे? इनका मूल निवासी है जेनेवा के। याद रखिए कहाँ के? जेनेवा के मूल निवासी है कोलंबस। कौन? कोलंबस। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार क्वेश्चन पूछता है जेनेवा के मूल निवासी। कई कई जगहों पर स्पेन भी लिखता है, स्पेन में गए थे लेकिन मूल निवासी जहाँ पैदा लिए थे वे जेनेवा के थे। वास्को डी गामा भारत का पता किस वर्ष लगाए थे? भारत का पता नहीं, भारत की, यहाँ लिखिए, भारत की रास्ते का पता, किसका? रास्ते का पता। भारत का कौन? भारत भुलाइल थोड़ी था। भारत की रास्ते का पता किस वर्ष लगाया? चौदह सौ अट्ठानवे में, मई चौदह सौ अंठानवे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते लो, है ना।
अगला क्वेश्चन है जी, वास्को डी गामा भारत तक पहुंचने का मार्ग किनसे बताया था? किसने बताया था इसको पहुंचने के लिए? अब्दुल मजीद। किसने बताया था? अब्दुल मजीद ने ही बताया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं लो, कुबलई खां कहाँ के निवासी था? बहुत इंपॉर्टेंट, पहला ही पेज में आप लोग को सुबह में जो पढ़ा रहा था, पहले ही पेज में यहाँ बॉक्स में से लिखा हुआ है, कुबलई खां कहाँ के निवासी थे? चीन के। कहाँ के निवासी? चीन का निवासी। अच्छा, कुबलई खान के बारे में कौन लिखा है अपने यात्रा वृत्तांत में? कौन लिखा है यात्रा वृत्तांत में इनकी चर्चा है? किसके यात्रा वृत्तांत में इनकी चर्चा है?
Marco Polo.
Marco Polo. बहुत अच्छे। किसके यात्रा वृत्तांत में? मार्को पोलो घूमता है भारत में भी और चीन में जाता है। भारत में किसके पास आया था? कहाँ पहुंचा था? विजयनगर साम्राज्य में। कहाँ पहुंचा था? विजयनगर, है ना, विजयनगर साम्राज्य में पहुंचा था। कहाँ पहुंचा था? विजयनगर साम्राज्य में पहुंचा था। पहुंचा था कि नहीं पहुंचा था? है कि नहीं? और दूसरा उसके बाद कहाँ गया था? चीन के कुबलाई खां के पास गया था। सुबह में ही डिटेल से पढ़ा दिए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं लोग, क्वेश्चन नंबर 18 यानी 18 नंबर, न्यू फॉलैंड द्वीपों को पता किसने लगाया था बताइए तो?
Sir John
सर जॉन सेबेस्टियन और कैबेट ने लगाया था न्यू फॉलैंड। अच्छा, कैप्टन कुक क्या चीज का पता लगाए थे बताइए तो? किसने बता दिया? कैप्टन कुक जो है किसका किसका पता लगाए थे? ऑस्ट्रेलिया का भी और कहाँ का? ऑस्ट्रेलिया का भी और कहाँ का बताइए तो? ऑस्ट्रेलिया और और कहाँ का बताइए, है ना, ऑस्ट्रेलिया और, है ना, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का। कहाँ का? न्यूजीलैंड का, न्यूजीलैंड का। कहाँ का? न्यूजीलैंड का। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का। न्यू फॉलैंड पगली तो यही ना, अभी तो बता रहे हैं न्यू फॉलैंड का पता तो ये सर जॉन और सेबेस्टियन ने लगाया। कोलंब, ये कैप्टन कुक के बारे में पूछ रहे हैं, ये ऑस्ट्रेलिया का पता लगा, बताया तो सुबह ही में ऐसे पूरा मैप के साथ बताए थे कि ये हो गया ऑस्ट्रेलिया और इसके नीचे जो है कौन सा है? न्यूजीलैंड है। इन दोनों का पता किसने लगाया था? कैप्टन कुक ने लगाया था। अच्छा, मैगलन के बारे में बताइए, क्या पता है आप लोग को? मैगलन क्या किया था?
दुनिया का चक्कर लगा।
पूरी दुनिया का कब लगाया था? पूरी दुनिया का चक्कर कब लगा था? 1519 में। बहुत अच्छे, वेरी गुड, 1519 में। अच्छा, कोलंबस के बारे में तो बता ही दिए, तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आते हैं लोग, क्वेश्चन नंबर 19 यानी 19 देखेंगे। डिवाइन कॉमेडी की रचना किसने किया था? और इसको ट्रिक से बताए थे, है ना, कॉमेडी कोई करेगा तो क्या कीजिएगा, दांते काट लीजिएगा उसको धके, ठीक है। डिवाइन कॉमेडी जो है ये किताब की रचना, इसकी रचना किसने किया था? दांते ने किया था, ठीक है। ट्रिक से बताए थे याद करने के लिए, जैसे हो याद कर सकते हैं, ठीक है। आगे आ जाइए, अगला क्वेश्चन लिखा है, सेंट पीटर का गिरजाघर कहाँ स्थित है? सेंट पीटर का गिरजाघर कहाँ है बताइए तो? रोम में है। कहाँ है? रोम। अच्छा, रोम किसकी राजधानी है? रोम जो है किसकी राजधानी? इटली की राजधानी। इटली की राजधानी रोम है, ठीक है। अच्छा, फ्रांस की राजधानी कहाँ है? फ्रांस की राजधानी बताओ तो। पेरिस है। क्या है? पेरिस है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है। अच्छा, ये लंदन जो है किसकी राजधानी है बताइए तो? लंदन किसकी राजधानी है? किसकी राजधानी है? नहीं मालूम है। इंग्लैंड का राजधानी कहाँ का है? इंग्लैंड का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ये सब था राजधानी सब का, ठीक है। जैसे भारत की राजधानी यूँ नहीं पता कि भारत की राजधानी, हाँ हमको लगा ये भी नहीं पता है भाई साहब।
नई दिल्ली।
गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था बताइए तो?
न्यूटन।
किसने दिया था? गुरुत्वाकर्षण जैसे ही वर्ड आएगा आप मार दीजिएगा न्यूटन। एक और देता है ग्रहों का चक्कर किसने लगाया था? ग्रहों का चक्कर, ठीक है। ग्रहों का चक्कर जो है जैसे पूछेगा क्या लगाइएगा, है ना, ग्रहों का चक्कर जो है, ग्रहों का चक्कर किसने लगाया था आप बताइए, किसने लगाया था? ग्रह, ग्रहों की, सॉरी, ग्रहों की गति के बारे में, ग्रहों के चक्कर में बोल रहा हूँ, ग्रहों की, है ना, ग्रहों की गति, ग्रहों की गति, बस इतना वर्ड लिखे ना तो आप मार दीजिएगा केपलर। किसने मार दीजिएगा? अच्छा, केपलर नहीं लिखा है, कॉपरनिकस लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? कॉपरनिकस, केपलर होगा, ठीक है। तो ग्रहों की गति के बारे में किसने पता लगा था? केपलर लगा था, ठीक है। उसका यहाँ लिखा है कि Einstein is equal to M C square, जहां वर्ड आ जाए तो आइंस्टीन हो जाएगा। गैलीलियो से क्या आएगा? गैलीलियो ने किस चीज की खोज किया था? दूरबीन, दूरबीन का। किस चीज का खोज किया था? दूरबीन का। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए न्यूटन हो जाएंगे, ठीक है। कॉपरनिकस जो थे ना वो बताए थे कि चक्कर लगाता है, पृथ्वी जो है सूरज का चक्कर लगाता है, इसके बारे में बताए थे, ठीक है। आगे आएंगे तो न्यू समुद्री मार्गों की खोज, खोजों से किसने, किसके बीच व्यापार संबंध बढ़ा? अच्छा, जो नया नया जगह खोजा गया तो उसे व्यापार किसके किसके बीच में बढ़ा था? भारत तथा, भारत तथा रोमन साम्राज्य के बीच में बढ़ा था, ठीक है। भारत तथा रोमन साम्राज्य के बीच में व्यापार बढ़ा। अगला क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन अगला लिखा हुआ है कि हल्के तथा तेज चलने वाले जहाज केरावल किसने बनाया था? ये तो अभ्यास का क्वेश्चन हो गया। किसने बनाया था?
पुर्तगालियों ने।
पुर्तगालियों ने बनाया था, ठीक है। हल्का और तेज चलने वाला जिस जहाजों का नाम क्या था? केरावल नाम था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस आएंगे लोग। गैलीलियो ने किस यंत्र का आविष्कार किया? अभी जस्ट बताया, दूरबीन का।
दूरबीन।
क्या चीज का? दूरबीन का आविष्कार किया था। अच्छा, एस्ट्रोलोब अभी पढ़ा लो, एस्ट्रोलोब क्या था?
अक्षांश जानने वाला
स्थान जानने वाला उपकरण था। अगला क्वेश्चन है यो, नई दुनिया का को विस्तार से किसने ढूंढा था? नई दुनिया का फिर दोबारा पता किसने लगाया था?
अमेरिगो
अमेरिगो वेस्पुची था, इसी के नाम पर तो नाम पड़ गया अमेरिका, ठीक है, इसी के नाम पर तो पड़ा, पढ़ा कि नहीं पढ़ा? अगला क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन नंबर छब्बीस है अंधकार युग की अवधि थी, मतलब कब से कब तक के समय जो है अंधकार युग था, कब से कब तक था, कब से कब तक था भैया बताइए। तो याद रखिए, कई बार बताया कि पंद्रहवीं शताब्दी में, पंद्रहवीं शताब्दी में क्या हुआ, पुनर्जागरण की शुरुआत हुआ। क्या शुरुआत हुआ? पुनर्जागरण की, है ना। पुनर्जागरण की क्या हुआ, पुनर्जागरण की क्या हुआ, जागरण की शुरुआत होती है। जागरण की शुरुआत होती है पंद्रहवीं शताब्दी में। कहाँ से होती है? इटली से। इटली से कौन से शहर से? फ्लोरेंस शहर से। फ्लोरेंस शहर से यहाँ से पुनर्-, पुनर्जागरण की शुरुआत होती है। तो इससे पहले जो था ना अंधकार युग था। क्या था? अंधकार युग था। अंधकार युग से आगे बढ़ना ही तो पुनर्जागरण कहलाया। तो इससे पहले देखिए पंद्रहवीं शताब्दी से पीछे देखिए, चौदहवीं शताब्दी देखिए, पांचवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी तक ये हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आते लो, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते लो। आधुनिक युग का प्रादुर्भाव हुआ, मतलब आधुनिक युग की शुरुआत कब हुई? पंद्रहवीं शताब्दी से। किधर गया? पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी से। कब से हुई? पंद्रहवीं शताब्दी से हुई। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ जाइए, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस लिखा हुआ है, जमोरिन कहाँ के राजा थे? इनके बारे में तो कई बार बता दिया। जमोरिन कहाँ के थे बताइए? ऑप्शन कालीकट के थे, भारत के कालीकट के बंदरगाह के राजा जमोरिन थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आते लो, अब्दुल मजीद कहाँ का व्यापारी था? अब्दुल मजीद कहाँ का व्यापारी था बताइए तो। अब्दुल मजीद जो है कहाँ का व्यापारी था? अब्दुल मजीद जो था वो कहाँ का व्यापारी था? भारत का व्यापारी था अब्दुल मजीद। यही तो लेके आ गया किसको? वास्को डी गामा के भारत में लेके आ गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन आएंगे, कैप्टन कुक ने किस देश की खोज की थी? कैप्टन कुक किस देश की खोज की थी? ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ कौन सी का?
New Zealand.
अभी ना बताया जी, अभी तो लिखे थे न्यूजीलैंड की खोज किए थे, दोनों तो याद रखिएगा, है कि नहीं है? अमेरिका का खोज किसने किया? अमेरिका का खोज न्यूजीलैंड ने किया। कुछ और बोल देता है सब।
Vasco da Gama.
वास्को डी गामा अमेरिका का खोज किया था। देखा, जर्मनी खैर खोज नहीं हुआ था और इंग्लैंड का तो यह कब्जा करके रखा हुआ था, है कि नहीं है? ध्यान से देखिए क्या पूछ रहे हैं। अगला क्वेश्चन आ जाइए, इसाबेल कहाँ की रानी थी? उस, अ, प-, मतलब पहले के क्वेश्चन बताया है, स्पेन की। कहाँ की रान-, राजकुमारी थी? स्पेन की थी। और ये भी नए नए जगहों की खोज करने में बहुत तेजी से आगे बढ़ रही थी, ये थी। और एक और कौन था?
Henry the Navigator.
हेनरी द नेविगेटर, जो पुर्तगाल का राजकुमार था। केबरल नामक पुर्तगाली, तो वही केबरल जो अभी जस्ट क्वेश्चन होता था, केबरल नामक पुर्तगाली जहाजी, यानी जहाजी मतलब नाविक, एक आदमी है, है ना। केबरल क्या है? एक आदमी है। ये, अ, कहाँ का पता लगाया था? अभी जस्ट तो आया था क्वेश्चन में, ब्राजील का। कहाँ का पता लगाए थे? ब्राजील के। कहाँ गया? ऑप्शन नंबर ए, ब्राजील का पता लगाए थे। अभी जस्ट तो क्वेश्चन आया है, आया कि नहीं आया है?
अगला क्वेश्चन आइए, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं लोग। अस्सी वर्षों तक यूरोपीय अर्थव्यवस्था किस धातु पर निर्भर थी? और ये एट क्लास में दिया गया है कि मतलब यूरोपीय व्यापारी जो है भारत में किससे व्यापार करते थे? चांदी से। नहीं बोले थे कि चांदी सोना से व्यापार करते थे, सबसे ज्यादा चांदी से व्यापार करते थे, है कि नहीं है? आ गया जी। अगला क्वेश्चन है जी, रोमन कैथोलिक चर्च का केंद्र कहाँ था बताइए तो?
रोम।
रोमन कैथोलिक चर्च के नाम से ही दिख रहा है कहाँ? रोम में। कहाँ पे? रोम में। अगला क्वेश्चन है जी, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखेंगे, किस शताब्दी में मध्य युग का अंत तथा आधुनिक युग का शुरुआत हुआ? यानी पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में मध्य युग समाप्त हुआ और आधुनिक युग की शुरुआत हुआ। इसी को बोला गया पुनर्जागरण। क्या बोला गया? पुनर्जागरण। इसी को पुनर्जागरण की शुरुआत कहा गया, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन पूछता है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखेंगे, पुनर्जागरण आइएगा, पुनर्जागरण का केंद्र बना रहा। तो पुनर्जागरण की शुरुआत कहाँ से हुई थी? कहाँ से हुई थी बताइए तो? इटली से हुई थी। कौन सी शहर से? फ्लोरेंस शहर से। फ्लोरेंस शहर से शुरू हुई थी, इटली के फ्लोरेंस शहर से पुनर्जागरण की शुरुआत हुई थी, फ्लोरेंस शहर से, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखेंगे लोग, उत्तम आशा अंतरीप यानी केप ऑफ गुड होप की खोज किसने किया था? और कई बार बताया उसके बारे में कि केप ऑफ गुड होप की खोज किसने किया था। केप ऑफ गुड होप क्या है? ये जो है यहाँ पर देखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आएंगे तो केप ऑफ गुड होप जो है ये हो गया कौन सा जगह, कौन सा जगह हो गया बताइए तो? ये अमेरिका है, अफ्रीका। अफ्रीका का जो दक्षिणी बिंदु सबसे नीचे वाला है इसको क्या बोला जाता है? हाँ ना, केप ऑफ गुड होप। और इसको अंतरीप बोला जाता है। कोई भी नीचे वाला जगह या कोई भी ऐसा जगह, छोटा वाला जगह जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो तो उसको बोलेंगे अंतरीप, और वही बड़ा वाला भाग रहेगा तो उसको बोलेंगे प्रायद्वीप। क्या बोलेंगे? प्रायद्वीप बोलेंगे, ठीक है। तो ये हो गया अफ्रीका कॉन्टिनेंट, अफ्रीका महादेश। इसका सबसे दक्षिणी बिंदु, सबसे दक्षिणी बिंदु क्या कहलाता है? Cape of Good Hope, Cape of Good Hope यानी केप ऑफ गुड होप है ना, उसी को हिंदी में बोला जाता है उत्तम आशा, उत्तम आशा अंतरीप, उत्तम आशा अंतरीप, ठीक है, अंतरीप, ठीक है, याद रखिएगा, उत्तम आशा अंतरीप। अगला क्वेश्चन है तो क्वेश्चन नंबर देखेंगे लो, तो ये पूछ रहा है किसने लगाया था पता, ठीक है, तो किसने लगाया था? बार्थोलोम्यू डियाज ने चौदह सौ अट्ठासी में। जस्ट तो समझा है ऊपर में, है कि नहीं है? अगला क्वेश्चन है जी, क्वेश्चन नंबर अड़तीस आएंगे लो, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, अमेरिका की खोज किस वर्ष की गई थी? अभी कितना बार इसके बारे में चर्चा कर दी, चौदह सौ बानवे में। अच्छा, चौदह सौ अंठानवे में क्या हुआ था?
भारत।
भारत की रास्ते की खोज किसने किया था? वास्को डी गामा ने। अच्छा, पंद्रह सौ उन्नीस में क्या हुआ था? मैगलन ने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया।
मैगलेन
चौदह सौ तिरपन में क्या हुआ था?
तो दुनिया तुर्की नदी
आधिपत्य को। कुस्तुनतुनिया पर कब्जा किसने किया? तुर्की ने आधिपत्य जमा लिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं लो, अगला क्वेश्चन आते हैं लो, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कुस्तुनतुनिया का पतन। देखिए आइए क्वेश्चन लीजिए, वही आ गया, कुस्तुनतुनिया का पतन किस वर्ष हुआ?
चौदह सौ तिरपन।
चौदह सौ तिरपन में, है कि नहीं है? चौदह सौ अंठानवे बताई दिए, ये तो गलत लिखा हुआ पंद्रह सौ सात, ये गलत है, ठीक है। चौदह सौ बीस भी यहाँ छोड़िए, चौदह सौ अंठानवे मतलब क्या हुआ था? वास्को डी गामा पहुंचा था भारत में। विश्व का चक्कर लगाने वाले यात्री बताई दिए किसने था?
मैगलेन।
विश्व का चक्कर लगाने वाला व्यक्ति कौन था? मैगलन था। 1519 में चक्कर लगाया था पूरे। वास्को डी गामा के बारे में बताई दिए। चौदह सौ अंठानवे की कहानी, भारत में पहुंचता है, कहाँ पहुंचता है? कालीकट बंदरगाह पर, जहां राजा जमोरिन इसकी क्या करते हैं, भव्य स्वागत कर देते हैं। यहाँ से सामान वगैरह लेके जाता है। काली मिर्च बेचता है छब्बीस गुना फायदा होता है, बाकी सामान बेचता है तो टोटल ओवरऑल साठ गुना इसको फायदा होता है। कैप्टन कुक के बारे में बता दिए कि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया की खोज किया था और न्यू न्यूजीलैंड नामक जगह का खोज किया था। और मार्को पोलो जो है पूरी दुनिया का चक्कर लगाने वाला व्यक्ति, सॉरी मैगलन जो है। मार्को पोलो कौन था? मार्को पोलो भारत पहुंचा था, जो विजयनगर साम्राज्य के बारे में लिखा है अपने यात्रा वृत्तांत में, और साथ साथ में चीन के शासक कुबलाई खां के बारे में भी लिखा हुआ है, ठीक है। समझ आया कि नहीं समझ आ गया? अगला क्वेश्चन आते लो, क्वेश्चन नंबर इतना ही है, चालीस क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन हो गया आपका, हो गया कंप्लीट, ठीक है। क्लास कैसा है आप सभी को कमेंट करके बताना है कि क्लास कैसा लग रहा है आप सभी को, ठीक है। और भी क्लास आएंगे, हो सकता है कि कल आप लोगों को साइंस का एक चैप्टर देखने के लिए मिल जाए, उसका मैं आप लोगों को MCQ करा दूंगा, मैथ का भी कराऊंगा। धीरे धीरे बहुत सारे सब्जेक्ट आते रहेंगे। अभी आप सभी ये क्लास देखते रहिएगा। बहुत सारे लोगों का कमेंट है कि ऐप के बारे में बताया जाए, तो ऐप के लिए मैं सुबह का मॉर्निंग क्लास में भी बताया था, उसके बावजूद भी आप सभी ने कमेंट किया। इसका मतलब है कि आपने या तो वीडियो पूरा देखा नहीं या तो वीडियो देखे ही नहीं है, ठीक है, सुबह वाला। तो हर वीडियो में मैं लास्ट में इन्फॉर्मेशन दे दे रहा हूँ ऐप और बुक के बारे में, यानी बुक और दूसरा बैच के बारे में, ये चीज़ें आप लोग के मैसेज आ रही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप जैसे ही एप्लीकेशन मेरा रेडी होगा बैच लॉन्च कर दूंगा, बैच में आ जाएगा, हर तरह का बैच आएगा, बिहार पुलिस से लेकर बिहार एसआई से लेकर आप लोग का बीपीएससी सत्रहवा आएगा, टीआरई का आएगा, हर तरह का अलग अलग हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बैच आएंगे, ठीक है। और सारे लोग भी जुड़ेंगे धीरे धीरे, बहुत सारे वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा। बैच एक से दो दिन में आ जाना चाहिए, लॉन्च हो जाना चाहिए। अगर by the way in case in case मान के चलिए अगर लॉन्च नहीं हुआ, अगर मान के चलिए कि देखिए ये सब चीज़ें जो है टेक्निकल चीज़ें हैं, इसमें समय लगता है। जैसे कि गूगल से ये सारी चीज़ें बन रही हैं तो उसमें खुद गूगल ही उसको अपडेट करने में समय लेता है, काफ़ी समय लेता है। तो ये चीज़ें अपने हाथ में तो रहती नहीं है। अगर बाय the way समय लगा तो उसके लिए मैं बता रहा हूँ आप सभी को कि मैं मंडे से एकदम क्लास जो है सीरियस वे में क्लास शुरू हो जाएगा। जैसे मान के चलिए कि मंडे से क्लास शुरू होगा, वो बैच वाला क्लास शुरू हो जाएगा, यूट्यूब पर ही शुरू हो जाएगा, लाइव आया जाएगा, लाइव पढ़ाया जाएगा, लाइव पढ़ाया जाएगा।
और होगा क्या उसमें, जैसे कि मान के चलिए कि दो तीन दिन कंटिन्यू क्लास चलाते रहेंगे। मान के चलिए मंडे को बैच नहीं आया तो मंडे को मैं यूट्यूब कराऊंगा, ट्यूसडे को, वेडनेसडे को, जब तक बैच नहीं आएगा तब तक चलते रहेगा। जैसे ही बैच आएगा तो बैच में हम लोग वापस वहाँ पर चले जाएंगे लोग, वहाँ पर करेंगे लोग, बाकी यूट्यूब पर अदर अदर क्लास वगैरह आते रहेंगे, ठीक है। तो यानी कि मंडे से आप लोग का बैच जो है शुरू होने वाला है। संडे को मैं बता दूंगा कि कैसे क्या पढ़ना है, कौन सी किताब लेना है, लेना जरूरी भी है या नहीं है, नोट्स कैसे मिलेगा, हर चीज़ का इन्फॉर्मेशन आप सभी को मैं संडे को दे दूंगा हर क्लास के लिए। वो चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हर चीज़ के बारे में मैं डिटेल से आप सभी को समझा दूंगा। आप लोग संडे तक मैं भी वेट कर लेता हूँ, अगर हो जाती है चीज़ें कंप्लीट तो ठीक है, नहीं होगी तो मैं आप सभी को संडे तक इन्फॉर्म कर दूंगा। मंडे से हम लोग कहीं तो पढ़ना ही है ना, लाइव यहीं आके पढ़ा जाएगा, है कि नहीं है, लाइव यहीं पर ज्वाइन ज्वाइन होके पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से मैं बता दूंगा कैसे ज्वाइन करना है, कब करना है, टाइमिंग बता दूंगा। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि लाइव क्लास का टाइमिंग क्या है, तो अभी हालांकि लाइव क्लास नहीं ला रहा था, अब जो है लाइव क्लास आएगा। संडे को हम लोग एक लाइव क्लास लाएंगे लोग, और उस समय हम लोग आप डिस्कस कर लिए जाएगा कैसे क्या पढ़ना है, किन चीज़ों के बारे में ज़्यादा फोकस करना है, हर चीज़ की चर्चा मैं कर लूँगा, पूरे डिटेल से सब चीज़ बता दूंगा। तब तक आप लोग क्लास देखते रहिए, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो तो आप अपना सजेशन जो है दे सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आप सभी को पता है, फिर से अगेन लिख देता हूँ, double nine zero triple five zero one four eight. इस नंबर पर आप जो है या तो कॉल कर सकते हैं या तो कमेंट कर सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा हो। समय रहेगा तो रिसीव करेंगे, बात जरूर करेंगे, समय नहीं रहा तो व्हाट्सएप वहाँ पर अपना चैट वहाँ पर छोड़ सकते हैं। कभी भी समय लिखेगा, समय दिखेगा तो आपका चैट की रिप्लाई ज़रूर दूंगा, ठीक है, है ना, आपकी मैसेजों का रिप्लाई दिया जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो बेहतर लग रहा होगा, और आ, फिर किसी दूसरी क्लास में मिलेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।